नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने फ़ोन में Global Translate एप्लीकेशन कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो कि Global Translate एप्लीकेशन क्या है और इस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस, सबसे पहले इसके लिए आपको करना क्या होगा, प्ले स्टोर के अंदर जाना है और गाइस प्ले स्टोर में जाने के बाद सबसे पहले सर्च करना है Global Translate और ये एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगी। इसे अपने फ़ोन में डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर नीचे की साइड में इस एप्लीकेशन की पूरी डिटेल आपको मिल जाएगी। आप पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हो, डेवलपर कॉन्टैक्ट देख सकते हो, अबाउट this app का ऑप्शन मिलेगा, इसके अंदर क्या क्या फीचर मिलेंगे वो भी बता देंगे। और यहाँ पर देख सकते हो आपको रिव्यूज़ रेटेड वगैरह वो चेक करना है तो वो भी कर सकते हो। ये एप्लीकेशन क्या है, इसके अंदर क्या क्या फीचर मिलेंगे, इसके अंदर फोटोज़ में भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो कैसे एप्लीकेशन को यूज़ करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर हम एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। अब जैसे ही एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद ये एप्लीकेशन यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद ये एप्लीकेशन हमारे सामने ओपन हो जाएगा। तो फर्स्ट टाइम जब भी हम एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो इस तरह से लोडिंग लेगा। उसके बाद यहाँ पर ये जो एप्लीकेशन ओपन होता है तो यहाँ पर फर्स्ट टाइम हमारे सामने जो है आ, कुछ आप इस तरह से एप्लीकेशन का जो लोगो रहेगा वो आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर एक ऐड शो होगा हमारे सामने, जो कि गाइस यहाँ से हम ऐड को क्लोज़ करेंगे। तो चलिए यहाँ से हम ऐड को क्लोज़ करेंगे। ऐड को क्लोज़ करने के बाद यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस तरह से ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। तो अब गाइस मैं आपको बता देता हूँ कि Global Translate है क्या। तो बेसिकली ये जो एक एप्लीकेशन, एक ट्रांसलेट एप्लीकेशन है, इसके अंदर आपको जो अपनी लैंग्वेज को किसी दूसरी लैंग्वेज के अंदर आप जो ट्रांसलेट कर पाएंगे। तो कैसे एप्लीकेशन को यूज़ करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पर आपको ट्रांसलेट कैसे करना है। ट्रांसलेट करने के लिए भी यहाँ पर आपको तीन फीचर मिलेंगे। देखते तो यहाँ पर सबसे पहले टेक्स्ट ट्रांसलेट कर सकते हो, उसके बाद कैमरा ट्रांसलेट कर सकते हैं, उसके बाद यहाँ पर आपको जो वीपीएन का भी ऑप्शन इसके अंदर आपको जो देखने को मिल जाएगा। तो अब गाइस यहाँ पर सबसे पहले मैं टेक्स्ट ट्रांसलेट के बारे में आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो देखते हो यहाँ पर ऑटो डिटेक्ट वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पर आपको अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, कौन सी लैंग्वेज के अंदर आप जो ट्रांसलेट करना चाहते हो, ठीक है ना। यहाँ से आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है सबसे पहले। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं इंग्लिश लैंग्वेज सेलेक्ट करूँगा। अब यहाँ पर मैं टाइपिंग करूँगा इंग्लिश के अंदर और यहाँ पर ट्रांसलेट करना है मुझे हिंदी के अंदर, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैं हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट करूँगा। तो इंग्लिश से हिंदी के अंदर यहाँ पर हम ट्रांसलेट करेंगे। तो हिंदी के ऊपर क्लिक करेंगे और अब यहाँ पर आपको टाइपिंग करना है, जो भी आप ट्रांसलेट करना चाहते हो तो वो यहाँ पर हम जो है टाइपिंग करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर what is your name मैं यहाँ पर जो एग्जांपल के लिए टाइप करूँगा, ठीक है ना। तो मैंने यहाँ पर टाइप किया what is your name. अब यहाँ पर इंग्लिश से हिंदी के अंदर हम ट्रांसलेट करके आपको बता देते हैं। तो हम ट्रांसलेट पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ट्रांसलेट पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर ट्रांसलेटिंग चल रही है और गाइस कुछ ही सेकंड के अंदर ये जो रहेगा ट्रांसलेट हो जाएगा। तो देख सकते हो ट्रांसलेट हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर एक ऐड आ चुकी है, तो हम इसे ऐड को क्लोज करेंगे। ऐड क्लोज करने के बाद एक तो यहाँ पर ये हिंदी में आ चुका है। तो इस तरह से यहाँ पर अगर आपके पास कोई बड़ा आर्टिकल है, यहाँ पर आपके पास कोई भी बड़ा जो है आप कहीं से भी कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट करके भी आप उसे जो ट्रांसलेट कर पाएंगे। अब गाइस अगर आप जो है कैमरे से किसी भी चीज़ की फ़ोटो कैप्चर करके उसे ट्रांसलेट करना चाहते हो तो वो इसके ऊपर क्लिक करके उसे भी आप जो ट्रांसलेट कर पाएंगे। आपके पास कोई बुक हो और उसकी फ़ोटो कैप्चर करके उसे ट्रांसलेट करना है तो वो भी आप जो कर पाएंगे। उसके बाद एक वीपीएन का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके अगर आपको अपने फ़ोन में वीपीएन यूज़ करना है तो यहाँ से आप जो वीपीएन को भी यूज़ कर सकते हैं। तो वीपीएन भी यूज़ करने के लिए मिल जाएगा, कैमरा ट्रांसलेटर मिल जाएगा और टेक्स्ट ट्रांसलेटर इसके अंदर आपको जो मिल जाएगा।
तो गाइज़ उम्मीद करता हूँ आपको पता चल गया होगा कि Global Translate एप्लीकेशन आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइज़ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।